नमस्कार बिहारी नियुज देख रहे हैं आप महूँ आपके साथ नहीं और इसी के साथ करते हैं बुलेटिन का अगाज और सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्ख्यों पर पंच तत्तों में हुई बिलीन सार्दा सिनहा नमाखों से दी गई विदाई बेटे अंसुमान सिनहा ने दी मुखगने ब्यार के सिक्षकों के लिए खुस खबरी अस्थांतरन आवेदन पर करिया आज से सुरू 22 नवर्तर कर सकते हैं आवेदन राजी में फिल्म सुटिंग को मिलेगा बढ़ावा सुटिंग के लिए खोजे जा रहे हैं नया अस्थल भावनिर्माट विभाग से मांगे गए अस्थल का बेवरन विहार में किरकेट को मिलेगी नई दिसा मोईनूल हक श्टेडियम लीज पर सौपा गया बिसीसी आई को लीज पर सौपा गया श्टेडियम और सोचल मेडिया पर ट्रेंड करने लगे धोनी इस कारण से ट्रेंड कर रहे हैं अमस धोनी एक साल पहले की घटा बनी ट्रेंड करने की वज़ब खाबरे विस्तार से विहार सरकार ने छट पर्व को लेकर सभी जिलों में विसेस दवस्ता की है स्वास्त विभाग ने छट वर्तियों के स्वास्त की सुरक्षा के लिए एंबुलेंस तैनात करने का आदिश दिया है साथी प्रात्मिक उप्चार के लिए दवाओ की विवस्ता भी की गई है परमोक घाटों पर चिकितसक नर्स और स्वास्कर मी दिवटी पर तैनात रहेंगे एंडियारिफ और इस्टियारिफ की टीमें भी घाटों पर निगरानी रख रही है जिसमें गोता खोर भी सामिल है गहरे पानी में जाने से रोकने के लिए ना उसे गस्ति की जाएगी पत्णा में अंड्यार एफ की याठ और इस्ट्यार एफ की 14 टी में तैनाद की गई हैं आज साम और सुक्रुवार को सुबह के अर्ग के समय किसी भी परकार की स्वास्त समवंधित समस्याओं से बचने के लिए बिसे सत्कर्ता बढ़ती जाएगी बिहार की लुक गाईका श्रादा सिन्हा को भवे राज की समान के साथ पर्टा के गुलावी घाट पर अंतिम बढ़ाई दे गई उनके बेटे अंसुमान सिनहा ने मा को मुखगनी दी उनके अंतिम संसकार के दौरान गुलाबी घाट पर उनके परिबार जन करीबी रिस्तेदारों और परसंसकों का हुचुम रहा पुरुकेंद्रे मंतरिया, स्वेनी चौबे और पुरुसांसद राम किरपाल यादो भी घाट पर मौजूद रहे सारधास सिनहा की एक्षा थी कि जहां उनके पती का अंतिम संसकार हुआ है वहीं उन्हें भी अंतिम बिदाई दी जाए इसे वज़ा से उनका अंतिम संसकार जो है पत्ना की गुलाबी घाट पर क्या गया बदादे बिहार की लोक गाईका जिनकी आवाज में बिहार ही नहीं पूरे देश के लोग रमे हुए है सारदा सिनहा की गाईकी ने छटगीतों और लोक संगीत में एक विशिष्ट अस्थान बनाया है आज बे नहीं है लेकिन उनकी आवाज घरोस लेकर घाटों तक गोज रही है जो उनकी अमीट धरोहर है सारदा सिनहा की योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता और उनका संगीत हमेशा हमारी बीच जीवंत रहेगा राज के सभी सरकारी और नीजी विद्यालियों में पढ़ाई कर रहे हैं बच्चों को बाल अधिकारों के प्रती जाग रुक किया जाएगा इसके लिए बिहार बाल अधिकार संग्षड आयोग ने 14 से 20 नॉवंबर तक बाल संग्षड सप्ता आयोजित करने का आयलान किया है इस दोरान इसकूलों में बच्चों को बाल स्रम, बाल बिवा, बाल सोसर, बाल तसकरी, गोड टच और बैड टच जैसे मात पूर मुतो पर जाग रुक किया जाएगा आयोग ने सभी जिला सक्षापा अधिकार्यों को इस संबंद में दिसानर दिस जारी किये हैं और स्कूलों के परचार्यों से विभीन आयोजिनों की अपयक्षा की है साथ ही आयोग ने कहा है कि बाल अधिकारों से जुड़ी जालुकता बढ़ाने के लिए इस स्कूलों में बिसेस परिशर्चा आयोजित के जाएगी जहां बच्चों को उनकी अधिकारों की बारे में जानकारी दे जाएगी इस सब्ता के आयूजन के समापन पर आयूजनों की जो पूरी तस्वीर हैं उस रिपोर्ट को आयूग के पास भेजना भी ज़रूरी होगा बिहार में 1.8-7 लाग सक्षमता उत्तिर नियूजित सिक्षकों और BPSC से चैनित सिक्षकों के लिए अस्थांतरन आवेदन पर करिया जो है आज यानि 7 नॉर्मबर से सुरू हो रही है सिक्षकों को सिक्षा विवा के पूटल इस सिक्षा कोस पर जाकर अपने टीचर आईडी से लॉग इन करना होगा इसके बाद उन्हें ट्रांसपर बटन पर किलिक करके ट्रांसपर अफ्लिकेशन फर्म को भरना होगा इसके बाद पंजिकरित मॉबाइल नंबर पर OTP जाएगा इसके बाद OTP वेरिफाई करना होगा ट्रांसपर के आवेदन के लिए नियमित सिक्षक, सक्षमता उत्तिड नियोजित सिक्षक और BPSC पहले और दूसरे चरण के च्यानित सिक्षक ही पात रहोंगे ये परकिरिया 22 नॉवंबर तक जारे रहेगे सिक्षकों को ये ध्यान रखना होगा कि वे अस्थांतरन के लिए आवेदन में हां का विकल्प चुने अन्य था उनका अस्थांतरन बिना विकल्प के उनकी ग्री जिला में किया जाएगा बिहार लोक सिवा आयोग BPSC द्वारा आयोजित सिक्षक भरती में डिस्टेंस एजुकेशन के जरिए 18 महीने का DL8 करने वाले सिक्षकों की नियुकती का मामला सामने आया है दरसल BPSC TRE के पहले चरण में मुझाफर पूर समेथ बिहार के पांच जिलो में आयसे सिक्षक चैनित हुए थे जिनके पास दो साल का परसिक्षण नहीं था बल्कि उन्होंने केवल 18 महीने का डिस्टेंस DL8 किया था अब इन सिक्षकों के चैन को लेकर ब्यवाद उठने के बाद प्रात्मिक सिक्षा निदेशक पंकज कुमार ने इंजीलों की अधिकारियों को जाज के आदेश दिये हैं सुत्रों के मुताबिक इन जीलों में देड़ दर्जन सरधिकाय से सिक्षक हैं जिनके परमार पत्र की वैधता को लेकर जाज सुरु की गई है इससे पहले सुप्रिम कोर्ट ने 28 नौमबर दोयटेश को यादेश दिया था कि प्रात्मिक सिक्षक के पदपर न्यूकती के लिए केवल दो साल का नियमित परसिक्षड ही मानने होगा जबकि 18 महीने के डिश्टेंस परसिक्षड से प्राप परमार पत्र मानने नहीं होंगे राजसरकार ने फिल्मकारों को आकरसित करने और फिल्म इंडश्ट्री को बिहार में लाने के लिए बेहतरीन अस्थानों की खोज सुरू कर दी है राजसरकार ने भवन नर्मार विभाग के माधियम सी बिहार में इस्थित परमुक सरकारी भवनों पारकों गिश्ट हाउस और अन्य आकरसिक अस्थलों की जानकारी एकत्र करनी की परकिरिया सुरू कर दी है विभाग ने राजसरके सभी परमंडल के कार्यपालक अभ्यनताओं को पत्र लिकर उनसे इन विस्थलों का विवरन मांगा है इनमें फॉर्म हाउस पुराने भवन डाक बंगला अतिथी ग्रे स्कूल अस्पताल तलाब पुलिस चो की आदिसा मिल है ये विवरन फोटो सहीत मांगे गया है और साथ में ये भी पूछा गया है कि इन अस्थलों के उप्योग के लिए किस विभाग से अनुमती लेनी होगी सुल्क कितना होगा और किसी भी तरह की और कानूनी परकेरियाएं क्या हो सकती है बिहार की 79 सड़क परियोजनाओं को वन विभाग से अन्तिम स्विकृती नहीं मिल रही है जिससे सड़क निर्मार कामों में भारी रुकावटे आ रही है इन में से कई सड़के तो लगवग एक दसक पहले बन चुकी है लेकिन चौड़ी करण और अन्नी जरूरी कामों में बाधा बनी हुई है पथ निर्मार विभाग ने वन विभाग से इन सड़कों की अन्तिम स्विकृती देने की अपील की है विभाग का कहना है कि राज़्टी उच्पत परियोजनाओं को दो अस्तरों पर मंजूरी मिलती है इस्टेज एक में मंजूरी मिलने के बाद काम सुरू होता है लेकिन इस्टेज दो यानि की अंतिम स्विकृती की जरूरत होती है ताकि भविस्व में किसी भी परकार के काम को सुगमता से किया जा सके फलाल वन वेबाग ने 69 सडकों की अंतिम स्विकृती नहीं दी है जिसके चलते नया कार्रे और चौरी कड़न जो है नहीं हो पा रहा है बॉलीवूड के अभिनेतरी संचिता बसू इस साल भी छट पूजा के उसर पर अपने पैत्रिक गाउस सहर सा पहुची है संचिता जो की दक्षुर भारत की फिल्मों और वेब सिरिज में मुक्य भोमिका निभा चुकी है हर साल अपने गाव आकर इस लोकास्था के महापर्व को इंजवाय करती है इस साल में दो नौमबर को ही गाव पहुच चुकी है और अपने परिवार के साथ छट पूजा की चार दिवसीय रस्मों में सामिल हो रही है संचीता ने बताया कि उनका इस पर्ब से गहरा जुड़ा है खास कर उनकी दादी के साथ उनकी दादी खुद छट वरत करती है और इस पर्ब को साथ मनाना उनके लिए बहत खास अनुभव होता है इधर बिहार के दाज़ाने पर्टना इस सेथ मोईनूल हक श्टेडियम की पुननिर्मान के लिए एक बड़ा कदम उठाया गया है बिहार सरकार ने इस श्टेडियम को 30 सालों के लिए भारती किर्केट कंट्रोल बोर्ड को लीज पर सौप दिया है बुदवार को खेल बिभाग और BCA के बीच इस बाबत समझोता हुआ जिसमें BCA के अध्यक शुराकी स्कुवार्तिवारी और खेल निदेशक महेंदर कुमार ने हस्ताक्षर किये उक्मो के मंतरी समराच चौधरी ने इस मौके पर बताया कि इस स्टेडियम में 40,000 दर्सकों की छमता वाले नए धाचे के अलावा एक 500 शार होटल का भी नर्मार किया जाएगा साथी नय साल में स्टेडियम की सिला नयास के लिए प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी या ग्री मंतरी अमित्सा से आगरह किया जाएगा कला संस्कृति एओईवा विभाग विहार में संस्कृति कोरिडोर बनाने की तयारी में है जो राजी के परमुक धार्मी कोरितिहासिक अस्थलों को जोडने का काम करेगा इस कॉरिडोर में गया, बोध गया, नालंदा, राजगीर, लखी सराय, नावादा, मुंगीर और भागल पूर जिली सामिल होंगे इस परियोजना का मुख्यो देश से इन जीलों में सांस्कृतिक कारिकर्मों के साथ सात्मृति, संगीत, गायन और अन्य सांस्कृतिक गतिवीधियों को बढ़ावा देना है ताकि इन चित्रों में परियाटन को बढ़ावा मिल सके साथ ही रोजगार और सौरुजगार की नए आउस्वरों का स्रिजन हो जिससे अस्थानी जनता को लाभ पहुँचे बिहार के बेगुसराय जिले में सिहमा गाउ जहां सार्दा सिनहा का ससुराल है वहाँ इस बार छट महापर्व का उल्लास नहीं दिखाई देगा परसिध लोक गाई का सार्दा सिनहा की निधन के बाद गाउ में सोक का महल है सार्दा सिनहा जिनकी आवाज छट गीतों के वादेम से 20-20 में पैचानी जाती थी उनका निधन इस गाउ की लोगों के लिए अपूर्णी इच्छती है हलांकि उन्होंने स्वय कभी छट पूजा नहीं की लेकिन हर साल छट महापर्प के समय ससुराल में आकर गावासियों के साथ उत्सों का हिस्सा जरूर बनती थी इस साल छट महापर्प के पहले दिन उनके निधन ने गाउ में गहरी मायूसी लादी है बकसर जिले में परसासनिक सक्ति का सिलसिला तेज हो गया है जिलादिकारी अंसुल अगरवाल ने राजसु विभा के करमचारियों को बरखास्त कर दिया है जबकि 17 अन्य कर्मियों के खिलाब जाच सुरू कर दी गई है दीयम ने असपश्ट किया है कि भरष्टरचार के खिलाब उनकी जीरो टॉलरेंस निती जारी रहेगी और दोसियों के खिलाब करी कार्रवाई की जाएगी वाईजेले के स्वास विवस्ता को दुरुस्ट करने के दिसा में दीयम ने करी कदम उठाये है परसासन और स्वास विवाग की सलजुक्त टीम ने बकसर और डुम्राव अनुमंडल में पचपन से जादा नीजी असपटालो पर छापे मारी की जिन में से तीस असपटालो किल लेक और अल्ट्रा साउंट सेंटर को सील कर दिया गया डीयम ने कहा कि अवयाद नर्सिंग होम और असपटालों की खिलाप ये करवाई इसलिए की जा रही है क्योंकि इस से मरीजों की जान खत्रे में थी और जिला परशासन की छबी पर भी सवाल उठ रहे थी ACN होकी चेंपियनशिप खिल ने पहली बार ब्याराई होकी उमेन टीम ने राजगीर में जवरदस्त यातरा की यहां के खुबसूरत वाधियों ने सभी खिलारियों का दिल छो लिया राजगीर भी अपने मैच से पहले महिला होकी टीम ने आके सांदार वातावरण का पूरा आनंद लिया जो सफारी और ग्लास ब्रिज पर सैर करते हुए टीम के सिदा से बहुत खुस नजराए खिलाडियों ने इस यात्रा के दोरान जम कर मस्ती की और खुद की यादे भी कैमरी में कायद की एसीन होकी चैंपियनसिप के इस संसकरन का आयोजन राजगीर में हो रहा है और राजज परसासर पूरी तरह से इस यतिहासिक आयोजन के लिए तयार है ब्यार के गया जिले की इमामगज विदान सबा चुनावी परचार के दोरान एक गंभीर हिंसर के घटना गटी चुनावी मैदान में है और आज उनके परचार वाहन पर हमला किया गया जानकारी के मताबिक हमलावरों ने परचार वाहन पर लगे पोश्टर और बैनर को फार दिया और इसके बाद गाड़ी के ड्राइबर की भी बेरामी से पिटाई की है हमलावरों ने गाली गलोज करते हुए पीम नरिंद्र मूदी, निदेशकबार, जतनरामाजी, चिराग पासवान और उपेंद्र कुस्वा की जाती का नाम लेकर न केवल अपमान किया बलकि गाड़ी में आग लगाने की भी कोशिस की किसी तरह ड्राइबर अपनी जान बचाने में सफल रहा और गाड़ी को लेकर वहाँ से निकलने में भी कामयाब रहा ये घटना इमाम गण छेतर के बाके बजार पर खंड के बरहता पंचायत के पच्मा गाह में हुई है अमेरिकी राष्टपती चुना में डोनाल्ड ट्रम्प की संदार वापसी के बाद भारतिय किर्केट टीम की परोकप्तान महंदर सिंग धोनी एक वर्फ़र से सुर्ख्यों में है ट्रम्प के जुतने के बाद सुसल मेरिया पर धोनी ट्रेंड करने लगे क्योंकि 1923 में यू एस ओपिन के दौरान उनके मुलाकात ट्रम्प से हुई थी दोनोंने साथ में गुल्फ खेला था जिसका वीडियो अब वाइरल हो रहा है ट्रम्प और भारतिये किर्केटरों का और नाता जो है हमेशा चर्चा में रहता है और यह नया मोर धोनी के फैंस के लिए खास बन गया है दोजर्बिस में ट्रम्प के भारत दौरे के दौरान उन्होंने सचीन तिंदूलकर का नाम सुचीन कहकर गलती की थी जिससे वे ट्रूल भी हुए थे अब धोनी और ट्रम सवाल का जवाब दिया है उनकी नाम है रंजित मिस्रा पर्मानंद पंडित दिलखूस रभी कुमार राम कुमारी अलका सुनिल राय नंदनी भारती अरून राम राम बाबुदास राज की सुर्मा तो संजीव कुमार परमिला कुमारी पूजा मिस्रा कुस कुमार यादो का कमेंट सेक्षन में लिए कर जरूर बताईएगा आज के लिए इतना ही बियार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए आप बिहारी नियुज देखते रहे हैं और साथ अगर आप यूटूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे पेज को लाइक और फॉलू जरूर कीजेगा धन्यवाद